बस एक रुपए की फ्लाइट टिकट। सुनने में ही कितना इंटरेस्टिंग और यूनिक लगता है ना। अब सोचो अगर 10-15 साल पहले ऐसा हुआ हो और वो भी इंडिया में हुआ हो तो कैसे हुआ होगा, और अगर उस पे कोई मूवी बने तो क्या आप देखने जाओगे? मोस्ट ऑफ द ऑडियंस तो हाँ बोलेगी।
क्यों नहीं?
तो अगर मैं आपको ये कहूँ कि इस पे ऑलरेडी एक मूवी बन चुकी है और अगर आपने नहीं देखी तो वो ओटीटी पे अवेलेबल है, लेकिन अगर उसी पिक्चर का एग्जैक्ट रीमेक बना के मैं आपको ये बोलूं कि ये पिक्चर ना आपको थिएटर में जाके देखनी है, तो क्या आप उसे देखने जाओगे?
पैसा बर्बाद।
देखो रीमेक्स तो कुछ नया नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि अच्छे रीमेक्स नहीं बनते या रीमेक्स को ऑडियंस नहीं मिलती। गजनी, कबीर सिंह, दृश्यम ऐसी ब्लॉकबस्टर हिट्स हैं जो रीमेक्स हैं, लेकिन ऐसी रीमेक्स भी हैं जो सुपर फ्लॉप हुई हैं। और ऐसे में ही अपने रीमेक कुमार, मेरा मतलब है अक्षय कुमार लेके आए हैं सरफिरा, जो कि सोराराई पोट्रू की ऑफिशियल रीमेक है। सेम डायरेक्टर सेम विलन, बस हीरो डिफरेंट। ओरिजिनल में सूर्या थे और यहाँ पे है अक्षय कुमार। पिक्चर की ड्यूरेशन है ढाई घंटे की और पिक्चर की स्टोरी इंस्पायर्ड है आर गोपीनाथ की लाइफ के इवेंट से, जो कि इंडिया की पहली लो कॉस्ट एयरलाइन के फाउंडर थे। एंड जब मैं छोटी थी तो मुझे भी याद है कि मैंने एक रुपए की फ्लाइट टिकट का एड देखा था। उस टाइम पे लगता था ये सब स्कैम है या फिर झूठ है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा हुआ था। और ये कैसे सच हुआ था, क्या क्या उनको हर्डल्स या बैरियर्स फेस करने पड़े थे, वो सब इस फिल्म में रियलिटी और फिक्शन को मिक्स करके दिखाया है। तो एक ऑलरेडी क्रिटिकली और कमर्शियली सक्सेसफुल मूवी के रीमेक में क्या पॉजिटिव है? देखो नेगेटिव्स तो हैं, उसके बारे में भी बात करते हैं। तो पिक्चर की सबसे बड़ी पॉजिटिव चीज जो है वो है इसकी कास्ट की परफॉर्मेंसेस, चाहे वो अक्षय कुमार हो या फिर राधिका मदान या फिर जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स हैं, सबकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी। सिर्फ एक परेश रावल सर की परफॉर्मेंस मुझे उतनी कोई स्टैंड आउट नहीं लगी, वैसे भी उनका स्क्रीन टाइम भी बहुत कम था, तो वो एज एन एंटागनिस्ट ऐसा कुछ इम्पैक्ट नहीं क्रिएट करते। अक्षय कुमार एज यूजुअल इस टाइप की मूवीज में शाइन करते हैं और वो यहाँ पे भी उन्होंने किया है, लेकिन क्या उनकी परफॉर्मेंस में कुछ नया था या फिर उन्होंने इसमें कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी किया है, तो भाई उसका जवाब है ना। उन्होंने वही किया है जो वो पहले एयरलिफ्ट, रुस्तम इस टाइप की मूवीज में भी कर चुके हैं। कंसिडरिंग द फैक्ट कि ये उनके करियर की 150th मूवी है, तो कुछ तो नया बनता है ना। इसके बारे में भी अभी बात करते हैं, लेकिन अगर मैं नए की बात करूं तो राधिका मदान, जो उन्होंने रोल पुल ऑफ किया है, जो उन्होंने परफॉर्मेंस दी है, मतलब एक नंबर। जो उनका कैरेक्टर भी है एकदम क्वर्की, फन लविंग है एंड वो उस कैरेक्टर को एस करती हुई नजर आती है। इवन जहां जहां पे भी मराठी डायलॉग्स थे तो वो भी उन्होंने बहुत प्रॉपरली एस किए हैं। ओवरऑल मूवी का डायरेक्शन अच्छा है, आपको पिक्चर स्टार्टिंग से एंड तक हुक्ड रखती है। फर्स्ट हाफ के बाद आप ये सोचने लग जाते हो कि हाँ सेकेंड हाफ में क्या देखने के लिए मिल सकता है एंड कैसे देखने के लिए मिल सकता है। सेकेंड हाफ थोड़ा सा बीच बीच में स्लो होता है, रिपीटेटिव भी होता है, लेकिन मूवी बाउंस बैक करती है एंड एंड में आपको सेटिस्फाइड छोड़ती है अगर आपने ओरिजिनल मूवी नहीं देखी है तो। तो देखो पिक्चर की स्टोरी अच्छी है एंड अगर ये एक स्टैंड अलोन मूवी होती है ना तो जरूर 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 आपको ये पिक्चर मैं रेकमेंड करती। लेकिन सिंस ये एक रीमेक है, वो भी एक ऐसी मूवी का जो कि क्रिटिकली और कमर्शियली अक्लेम्ड है, जिसने मल्टीपल अवार्ड्स जीते हैं एंड जो अपनी ओरिजिनल और hindi वर्जन दोनों में ओटीटी पे अवेलेबल है, तो क्या मैं उसका रीमेक आपको थिएटर में जाके देखने के लिए बोलूंगी? देखो कभी कभी ना रीमेक्स देखने के भी रीजंस होते हैं। अगर आप अक्षय कुमार को बहुत ज्यादा पसंद करते हो, आपको अगर उनको इस टाइप के रोल्स में देखना है तो आप बेझिझक होके थिएटर में जाके पिक्चर देखो। लेकिन अगर आप उनके सच में फैन हो ना, तो आपको ये पता होगा कि अक्षय कुमार का करियर इस टाइप से नीचे जाएगा, ये शायद ही किसी ने सोचा होगा। अपने करियर के स्टार्ट में एक्शन को इतने इनोवेटिव तरीके से प्रेजेंट करने वाले अक्षय कुमार आज एक ब्लॉकबस्टर हिट जाते हैं जो कि बैक टू बैक फ्लॉप्स दे रहे हैं। इवन जो उनकी लास्ट मूवी थी वो इतनी बड़ी डिजास्टर थी कि प्रोड्यूसर्स को अपने ऑफिस और घर बेचने पड़ गए। और इसीलिए अक्षय सर को मेरा एक ही मैसेज है कि हीरोगिरी ऐसे रीमेक बनाने में नहीं, कुछ ओरिजिनल करने में है।
बहुत अच्छा लगेगा।
और अगर आप इससे रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो हमने ये वीडियो ऑलरेडी चैनल पे डाली हुई है, जिसमें पूरा एक्सप्लेन किया है कि क्या अक्षय कुमार का करियर ग्राफ था और आज के टाइम पे क्या चल रहा है। तो क्या अपने करियर के इस पॉइंट पे रीमेक्स करना सही है या फिर ऑडियंस को कुछ नया ऑफर करना चाहिए, कोई ओरिजिनल स्क्रिप्ट या फिर एक्टिंग में कुछ नया, तो आई थिंक वो ऑडियंस ज्यादा डिजर्व करती है। और अगर रीमेक्स भी बनाने हैं ना तो जरूर बनाओ, लेकिन ऐसी मूवीज के जो अंडररेटेड हो, ऑलरेडी एस्टैब्लिश मूवीज के रीमेक्स बनाना आई थिंक वो कोई स्मार्ट मूव नहीं है। जबकि ओरिजिनल अगर आप मूवी देखोगे ना तो सूर्या की एक्टिंग बहुत ज्यादा फिनोमिनल है as compare to Akshay Kumar की एक्टिंग। एंड सिंस मैंने ओरिजिनल देखी हुई है तो इसका रीमेक मुझे इतना ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं लगा। पिक्चर भी कहीं कहीं पे लेंदी लगती है, Songs जो है वो बहुत गलत तरीके से प्लेस्ड है स्क्रीन प्ले में, जो ऐसे लगता है कि क्यों सॉन्ग आ गया। इवन SARFIRA में सूर्या का कैमियो भी है, लेकिन वो भी इस पिक्चर को नहीं बचा पाएगा क्योंकि पिक्चर की कोई हाइप ही नहीं है। पूरा थिएटर खाली पड़ा था। शायद अगर ये ओटीटी पे आती ना तो इसको फिर भी ऑडियंस मिल जाती, लेकिन जिस तरह से चल रहा है उस तरह से तो मुश्किल ही लग रहा है। बाकी थोड़े टाइम बाद ये hotstar पे रिलीज हो जाएगी, तो अगर देखने का मन हो तो ओरिजिनल देख लेना, अगर अक्षय कुमार को ही देखने का मन है तो ओटीटी पे देख लेना। थिएटर में पैसे और टाइम दोनों खर्च के जाने हैं तो आपकी मर्जी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।